देखो वैसे ही करेंगे, वाई वन निकालेंगे, वही जैसे पहला तरीका था वो मैं डायरेक्ट लिखना चाहूँगा अभी, थोड़ा सा बस एक दो लाइन बताऊँगा फिर सारे। तो वाई वन निकालेंगे तो क्या होगा, कोस, साइन का कोस हो जाएगा और एम साइन इनवर्स एक्स और फिर एम आएगा और साइन इनवर्स एक्स का one one root one minus x square आ जाएगा और इसको हम इधर ले आएँगे और स्क्वायर करेंगे और सोल्व करेंगे, ठीक है। तो इक्वेशन ये बनेगी, मैं उसे डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ये बनेगी equation one minus x square y one square equal to m square और cos square m sine inverse x. और फिर से एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे, बल्कि इसने वैसे ये सोल्व कर रखी है, वन माइनस एम स्क्वायर लिख लिया और वन माइनस वाई स्क्वायर बन के ये इक्वेशन होगी। सोल्व करके मैं लास्ट वाली इक्वेशन लिख रहा हूँ इसे, क्योंकि हमें उसमें नहीं जाना ज़्यादा, सॉल्यूशन तो तुम निकाल ही लोगे इसका। तो ये आ गई one minus x square y two और minus x y one plus m square y equals to zero, ठीक है। अब फिर इसमें लेबनिज थ्योरम अप्लाई कर देंगे हम, ठीक है। लेबनिज थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ये लेबनिज थ्योरम के अप्लाई के बाद ये आ जाएगा हमारा, मतलब यहाँ तक तो वैसे ही करने हैं जैसे पहले एक्सरसाइज में करते आ रहे हैं हम, कोई चेंज नहीं है, कोई अलग तरीका भी नहीं है। Y n plus two minus two n plus one x y n plus one और minus n square minus m square y n equal to zero, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे हो जाएँगे सारे क्वेश्चंस। एक्सरसाइज के भी क्वेश्चन ऐसे करने हैं, यहाँ तक तो तुम्हें लाना ही लाना है। उसके बाद अब इसमें नया क्या है, हमें देखो एक काम करना है, इसमें लिखा भी है ऊपर, तुम क्वेश्चन को देखो ना, निकलवा क्या रहा है हमारे से, ये निकलवा रहा है वाई एन जीरो की वैल्यू निकलवा रहा है। वाई एन जीरो का मीनिंग है कि we have to put x equal to zero in all the values and find the value of y n zero for all n. तो x को रिप्लेस करेंगे हम जीरो से। देखो ये चीज सीखो बस, x को यहाँ जीरो रखो, y zero की वैल्यू, y zero की वैल्यू क्या है, यहाँ पे जीरो रखेंगे, साइन इनवर्स जीरो जीरो होता है, y zero की वैल्यू जीरो है at x equal to zero. Y one zero की वैल्यू निकालो जरा, y one zero, it means we have to replace x by zero in the equation where y one exist. Y one क्या है, यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ भी है, चलो यहाँ रख लो, एक ही बात है। तो x की जीरो रखेंगे तो ये तो वन हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे तो ये क्या हो गया, जीरो, ये कोस जीरो आ गया सारा, कोस जीरो की वैल्यू वन, तो यहाँ से निकल के आया एम आ गया, वाई वन जीरो की वैल्यू एम है, क्लियर है। फिर वाई टू जीरो वाले में रखो, वाई टू वाला कहाँ है, ये है, है ना, वाई टू वाली इक्वेशन तो यही है, इसमें रखो एक्स की वैल्यू ज़ीरो। देखो यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, वाई टू, यहाँ ज़ीरो रखेंगे खत्म, यहाँ क्या बचेगा, तो देखो ये लिख लो वाई टू ज़ीरो, कितना आ गया ये, माइनस एम स्क्वायर और वाई ज़ीरो, और लेकिन वाई ज़ीरो की वैल्यू भी हमने निकाल रखी है, वो ज़ीरो है, तो ये ज़ीरो आ गया, वाई टू ज़ीरो ज़ीरो आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद वाई थ्री कैसे निकालेंगे, देखो और वाई थ्री हम कहाँ से निकालें, इससे निकालेंगे वाई थ्री। यहाँ तक की वैल्यू तो वाई वन वाई टू ये तो सब निकल जाएँगी, वाई थ्री कहाँ से निकलेगा, एन की वैल्यू वन रखेंगे इसमें, जो Leibniz थ्योरम अप्लाई करने के बाद हमने इक्वेशन लिखी है, एन की वैल्यू यहाँ पे वन रखो, तो एन की वैल्यू वन रखने पर ये ये बनता है, इक्वेशन बनती है one minus x square y, बल्कि हाँ एक्स इक्वल टू ज़ीरो रखो, एक्स इक्वल टू ज़ीरो रख के लिखो इस इक्वेशन को, तो ज़्यादा आसान रहेगा तुम्हें। तो यहाँ बचेगा वाई एन प्लस टू, ये एक्स इक्वल टू ज़ीरो रखते ये टर्म खत्म, ये बचेगी, और इसको उधर ट्रांसफर कर दो, दो दूसरी साइड में, तो हो जाएगा n square minus m square y n और ज़ीरो, और ये है y n plus two zero, ठीक है, ये बचा है हमारा। अब तुम यहाँ से जिसकी वैल्यू चाहे निकाल सकते हो, जैसे एन की वैल्यू वन रखोगे तो वाई थ्री ज़ीरो कितना आएगा बताओ, वाई थ्री ज़ीरो, एन की वैल्यू क्या रख रहे हो, वन रख रहे हो ना, तो यहाँ हो जाएगा one square minus m square और y one zero, y one zero की वैल्यू हमने पहले निकाल रखी है, एम है ये, तो ये आ गया हमारा one square minus m square और वन, नहीं सॉरी एम, एम ये आ गया। एन की वैल्यू टू रखना जरा, इसी में ही यहीं से रख के निकालेंगे और सारी वैल्यू हम एन की वैल्यू टू रखेंगे तो क्या आ जाएगा y four zero equal to n की वैल्यू टू रखेंगे यहाँ पे तो two square minus m square y two zero, और वाई टू ज़ीरो की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, नहीं वाई टू ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो है, तो ये सारे ज़ीरो हो गया। समझते चलना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकलने जा रही है अभी। Y three y four y five निकालो, वाई फाइव क्या होगा, एन की वैल्यू हमने वन रखी थी, फिर टू रखी थी, अब थ्री रखेंगे तो वाई फाइव ज़ीरो कितना हो गया, थ्री स्क्वायर और माइनस एम स्क्वायर, और ये क्या है वाई थ्री ज़ीरो, और वाई थ्री ज़ीरो की वैल्यू क्या है, देखो ये रही वाई थ्री ज़ीरो की वैल्यू ये है, इसे भी रख लो, तो three square minus m square और ये रखेंगे one square minus m square और एम, ये वाई फाइव ज़ीरो की वैल्यू है, ठीक है। एक, एक वैल्यू और निकाल लो बस, एन इक्वल टू फोर रख के, तो क्या आएगा वो वाई सिक्स ज़ीरो, फोर रखेंगे ना, यहाँ रखेंगे एन की वैल्यू फोर, तो ये आएगा हमारा कितना, four square minus m square और वाई फोर ज़ीरो, ठीक है। और वाई फोर ज़ीरो की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, तो इसकी ज़ीरो की इसमें मल्टीप्लाई होके सारा ज़ीरो। अब इसे एक कंक्लूजन निकलता है, वो हमें सोचना है। देखो इसकी हमें जरूरत नहीं है, मैं इसे साफ कर रहा हूँ, ठीक है, इसकी हमें जरूरत नहीं है किसी भी चीज़ की अब, क्योंकि ये हमसे केवल इसकी वैल्यू पूछ रहा है, ये वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे, ये हमने और बाकी निकाल कर रख रखे हैं। देखो एक कंक्लूजन ये निकल रहा है कि if we find the even terms where y two, y four, y six, all the values are zero. देखो वाई टू ज़ीरो ज़ीरो है, वाई फोर ज़ीरो ज़ीरो है, y six zero equal to zero है। तो हम यहाँ से लिखेंगे कि y n zero equal to zero when n is an even number, ठीक है। अगर ये एक इवन नंबर है तो वाई एन जीरो की वैल्यू जीरो है, क्लियर है। और जब एन ओड नंबर है, अब y n when n is an odd number, जब ये एक ओड नंबर है तो क्या है, देखो वाई फाइव देखा हमने, three square minus m square ये आ रहा है, वाई थ्री जीरो देखा हमने, one square minus m square m आ रहा है, यानी कि लास्ट में तो एम आ रहा है, और ये आ रहा है y three y five y one, y one कहाँ है, ये रहा, यानी कि एम से स्टार्ट है। तो इसका मतलब अगर हम वाई एन जीरो लिखना चाहते हैं, बता सकते हो कैसे लिखोगे? देखो मैं बताता हूँ, इधर से स्टार्ट है एम, फिर है one square minus m square, फिर है three square minus m square, ऐसे चलता जा रहा है ये, है ना भाई। वाई वन जीरो ये था, अगर वाई थ्री जीरो पूछा तो यहाँ तक है, वाई फाइव जीरो पूछा है तो यहाँ तक है, और ये एन का मतलब हमें पता नहीं है नंबर कहाँ तक है, तो इसका मतलब ये बढ़ता जाएगा और कहाँ तक आएगा बता सकता है कोई?
N square minus M square
नहीं। हाँ, एन माइनस टू क्यों आएगा?
क्योंकि इवन नंबर है ओड नंबर
नहीं, क्योंकि इससे दो कम आ रहा है। देखो वाई थ्री वाले में वन तक आया है केवल, वाई फाइव वाले में थ्री तक आया है बढ़ता बढ़ता, तो इससे यानी कि जो नंबर हम यहां ले रहे हैं उससे दो कम आ रहा है, ये टू लेस, तो दो कम, यानी कि अगर ये एन नंबर है, मान लीजिए ये हमारा सेवन है, नाइन है, इलेवन है, वन हंड्रेड वन है, अगर ये ओड नंबर की बात कर रहे हैं तो ये आएगा हमारा n minus two square minus m square, और ये ब्रैकेट में इस तरह से बंद कर देंगे। ये है हमारा जब ये ओड नंबर है। तो इस तरह से आंसर निकालने होते हैं हमें। तो यहाँ तक जो हमने करके बताया था वो तो leibniz थ्योरम तक अप्लाई कर रहे हैं, वो तो सारे ऐसे ही करने हैं। उसके बाद ये थोड़ा सा स्टेप आगे और है, क्वेश्चन तो आने ही निश्चित रूप से हैं, निश्चित रूप से क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से, और यहीं से बनता है क्वेश्चन, या तो वो leibniz थ्योरम अप्लाई करने वाला होगा या फिर ये होगा, ठीक है।
इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। Of x plus root of one plus x square और फिर इसका करेंगे तो ये वन ओवर रूट ऑफ ये आ जाएगा one over x plus root of one plus x square और फिर इसका करेंगे एक्स प्लस तो ये one plus two x over root of one plus x square ये आएगा। इसे सोल्व करेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा और ये टू डिवाइड में भी है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा ये बनेगा अब log x plus root of one plus x square और कितना है ये? यहाँ पे हमारा आ, क्या बचेगा इसमें? ये बनेगा x plus root of one plus x square और यहाँ डिवाइड में था x plus root of one plus x square और यहाँ इसके डिवाइड में रह गया था डिनोमीटर में root of one plus x square. अब ये तो इससे कैंसिल हो गया। ये वाई वन इक्वल टू है, फिर स्क्वायर कर लेंगे दोनों साइड का और इसको यहाँ ले आएँगे। तो जब इस स्क्वेयरिंग बोथ द साइड्स तो जब स्क्वायर कर लेंगे और इसको यहाँ लेकर आएँगे तो ये जाएगा one plus x square y one square equals to four और इसका होल स्क्वायर जो है ये इसके इक्वल आ जाएगा और ये वाई के इक्वल है तो ये फोर वाई आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अब इसका एक बार और डिफरेंशियल निकाल लेंगे। जब एक बार और डिफरेंशियल निकालेंगे तो ये फ़र्स्ट फ़ंक्शन इसका डिफरेंशियल टू वाई वन और वाई टू और प्लस सेकंड फ़ंक्शन और इसका डिफरेंशियल तो two x y one square equals to four y one आ जाएगा ये। टू वाई वन से डिवाइड हो जाएगी पूरी इक्वेशन तो यहाँ पे बचेगा हमारा one plus x square two y one से डिवाइड करने के बाद ये y two plus x y one equals to two ये बचेगा केवल। और इसमें Leibniz थ्योरम हम अप्लाई कर देंगे, लिख भी देंगे इसको, अप्लाइंग Leibniz थ्योरम। तो जब Leibniz थ्योरम अप्लाई होगी तो करो इसमें Leibniz थ्योरम अप्लाई करेंगे हम, और ये आएगा हमारा सबसे पहले तो वन प्लस एक्स स्क्वायर और वाई एन प्लस टू।
फिर एक इसका एक डिफरेंशियल घटता चलेगा तो इसका टू एक्स आएगा और एन आएगा साथ में, टू एन एक्स और Y n plus one plus फिर दूसरी थर्ड टर्म आ जाएगी, यहाँ से टू एक्स का टू आ जाएगा और n into n minus one divide में टू वाई एन, ये आ गया। फिर इसका करेंगे, ये तो जीरो ही हो जाना है, इसका ही करेंगे अब, तो x
Y N plus
y n plus one और प्लस एक्स का वन हो जाएगा और वाई वन का वाई एन हो जाएगा और इक्वल्स टू जीरो। अब इसमें हम ये हमसे इसको तो पूछ ही नहीं रहा है ना, अब ये y n plus two equal to zero और ये पूछ रहा है इसमें बाकी ये टर्म्स, ठीक है। हाँ यहाँ पे एन वाई एन आएगा ये। अच्छा इन्हें सबको एक साथ कर लें, वाई एन प्लस टू वाली टर्म्स एक साथ और वाई एन वाली एन प्लस वन वाली, इन्हें एडजस्ट करते हैं, अरेंज करते हैं, तो ये आ जाएंगी one plus x square y n plus two और वाई एन प्लस वन वाली तो एक ही टर्म है, ये एक ये है, तो इन्हें एक साथ कर लेंगे हम और ये आ जाएंगी अब हमारी टू, हाँ two n plus one x y n plus one और ये वाई एन वाई ले लेंगे यहाँ से, टू से टू कैंसिल और ये एन स्क्वायर माइनस एन और ये प्लस एन कैंसिल, तो plus n
x two N plus one Y
N square Y N
square y n equal to zero. ये हमारी लास्ट में आंसर आ जाता है। लेकिन अब इसको हमें सारी वैल्यू निकालनी होंगी, तो जैसे जीरो रखते हैं अगर हम, वाई जीरो की वैल्यू निकालो, चलो पहले यहाँ से शुरू करते हैं, तो लॉग वन आएगा यहाँ पे ये है, तो y zero equal to zero, हम्म हाँ लिख देता हूँ, चलो थोड़ी सी जगह है, y zero equals to zero, x की वैल्यू जीरो रखने पर। फिर वाई वन वाले में रखेंगे, वाई वन वाले में यहाँ पर रख लो, ये जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा वाई जीरो, ये जीरो तो सिर्फ ये बचेगा वाई वन, तो y one zero equals to zero ये आ गया। फिर वाई टू भी निकाल के रख लेना है हमें, यहाँ पे रखो, ये वाई वन तो जीरो आ ही रहा है, एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो ये भी जीरो, इधर इक्वल टू टू बच रहा है इधर, और ये जीरो, तो y two equal to two आ गया है, ठीक है ना। वाई टू जीरो की वैल्यू है हमारी टू। चलो और अब हमें आगे निकालनी है तो यहाँ पे रखेंगे हम एक्स की वैल्यू जीरो रखो इसमें सारे में, तो जब एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो देखो ये तो जीरो हो जाएगी टर्म पूरी, क्योंकि इसमें एक्स है, तो एक्स की वैल्यू जीरो रखने पर जीरो आ जाएगा, यहाँ पे जीरो रखेंगे तो ये भी वन बचेगा बस। तो यहाँ से निकल के आ रहा है हमारा y n plus two zero equals to ये, ये परली तरफ जाएगा, है ट्रांसफर कर लेंगे हम इसे, तो ये क्या हो जाएगा
minus N
माइनस एन स्क्वायर और वाई एन ज़ीरो। ठीक है, यहाँ से अब हम चाहे और जितनी भी वैल्यू चाहे निकाल सकते हैं, और लेकिन हमारे से ये इतना ही निकलवाने के लिए कह रहा था ये, और hence find Y N zero, तो आगे भी निकालनी है हमें, ये तो निकालना ही था, ये तो निकल गया हमारा। इसके अलावा और भी वैल्यू निकालनी है जो है हमारे निकल के आगे Y zero, Y one zero, Y two zero, Y N plus two zero, ये निकल चुके हैं। अब हम आ, देखो इसमें एन की वैल्यू वन रखेंगे तो ये वाई थ्री ज़ीरो निकलेगा। वाई थ्री ज़ीरो रखने पर यहाँ क्या आएगा, माइनस वन स्क्वायर और वाई वन ज़ीरो, और वन ज़ीरो की वाई वन ज़ीरो की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, तो ज़ीरो आ गया ये। फिर फोर रख, एन की वैल्यू टू रखेंगे तो वाई फोर ज़ीरो निकलेगा टू रखने पर, और वाई फोर ज़ीरो की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू स्क्वायर, एन को टू से रिप्लेस कर रहे हैं, वाई टू ज़ीरो, और वाई टू ज़ीरो की वैल्यू क्या है, ये निकल के आ रही है टू, तो ये माइनस टू स्क्वायर तो पहले से ही है, और वाई टू ज़ीरो की वैल्यू टू रख दी, ये आ गया। एन की वैल्यू टू रखी थी, एन की वैल्यू थ्री रखो तो वाई फाइव ज़ीरो आएगा। वाई फाइव ज़ीरो आने पर यहाँ रखो, इसमें थ्री रख रहे हैं ना तो थ्री का स्क्वायर आएगा ये, माइनस थ्री का थ्री स्क्वायर और वाई थ्री ज़ीरो, और वाई थ्री ज़ीरो क्या है, ये निकाल रखा हमने, वाई थ्री ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है, तो ये ज़ीरो ही आ जाएगा। फिर फोर रखेंगे तो वाई सिक्स ज़ीरो क्या आएगा निकल के, यहाँ पे फोर रख रहे हैं तो वाई सिक्स ज़ीरो हो जाएगा ये, और ये आएगा minus four square Y four zero, और वाई फोर ज़ीरो क्या है, ये रहा वाई फोर ज़ीरो माइनस, ये भी माइनस आ रहा है, माइनस यहाँ भी है, माइनस इसमें भी आ रहा है, माइनस टू स्क्वायर टू। ये ध्यान रखना है, चाहे तो इसे ब्रैकेट में बंद करके रखो ताकि माइनस माइनस एक साथ मिल के कभी हमें पता ना चले कि कितने माइनस आ रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ से हम इसका वो निकालते हैं, रिजल्ट क्या है, इसका आंसर क्या लिखेंगे हम। ये तो सारा इतना सारा आंसर ही लिखते हैं, अब लिखते हैं एन ओड है एन इवन है, तो कैसे लिखेंगे उसको, ये बात समझनी है हमें। अब देखो जितनी भी टर्म्स हैं इसमें अगर हम देखते हैं, पहले ओड टर्म्स देख लेते हैं, वो आसान है हमें लिखनी यहाँ पे पहले। तो Y one zero, Y three zero, Y five zero, सारी जीरो आ रही है। तो इसका मतलब when N is even या एन इज ओड, पहले ओड वाली लिख रहे हैं ना, तो when N is odd Y N zero equals to zero के है, ठीक है। और जब एन इवन है तो लिखो क्या होगा, जब एन एक इवन नंबर है, तब वाई एन ज़ीरो की वैल्यू बताओ क्या लिखोगे। देखो सोचते हैं थोड़ा सा इसके बारे में, डिस्कस करो। ये वाई टू ज़ीरो टू है, ये इवन नंबर है। वाई फोर ज़ीरो टू तो आया ही, इधर से लेके चल रहे हैं, लास्ट से सोचना शुरू करेंगे। ये माइनस टू स्क्वायर आ गया, वाई फोर पे टू आ रहा है, देख लो ध्यान से। वाई सिक्स पे फोर आ रहा है, अगर हम वाई एट लेंगे तो सिक्स आएगा, हैं। तो इसका मतलब जो यहाँ नंबर है उससे दो कम आ रहा है।
इससे दो
और स्टार्ट कहाँ से है? टू से स्टार्ट है, इधर टू से, लास्ट से टू से स्टार्ट है। टू आएगा, फिर minus two square, minus four square, और माइनस में आएँगे सारे, क्योंकि यहाँ यही माइनस था ना, ये माइनस आ रहा है, इसकी वजह से हर एक टर्म माइनस में ही आएगी। तो कितने माइनस इकट्ठे हो जाएँगे? अच्छा ये ओड ओड तो इधर चले गए, तो इवन इवन बचे हैं केवल। तो टू, फिर minus two square, minus four square, है ना, माइनस सिक्स स्क्वायर, इस तरह से बढ़ते चले जाएँगे और इससे दो कम तक आएगा, ठीक है ना। जो यहाँ नंबर है उससे दो कम, मतलब माइनस और एन माइनस टू स्क्वायर, ठीक है, ये आएगा। अब तुम इसको भी अगर और भी सॉल्व करना चाहते हो तो तुम ये बता सकते हो कि माइनस वन की पावर कितनी आएगी, बताओ कितनी आ रही है। देखो यहाँ से लगाते हैं, फोर वाले में देखो एक, एक ही तो माइनस है, सिक्स वाले में दो है माइनस, एक माइनस यहाँ, एक माइनस यहाँ है। मतलब कि जितने ये आ रहे हैं ना नंबर, उसके आधे हैं, फोर है ना ये, तो इसके आधे माइनस हैं। ये सीखो यहाँ से, अगर ये टू है तो इसके आधे माइनस आ रहे हैं, नंबर में आधे, एक, एक ही तो माइनस है। यहाँ पे फोर है तो दो माइनस आ रहे हैं, फोर है तो दो माइनस आ रहे हैं। तो इसका मतलब अगर हम ये सारे माइनस हटाना चाहते हैं तो हम कैसे लिखेंगे इसको, two, two square, four square, six square up to n minus two square, और minus one to the power जितनी यहाँ पे लिखी है उसके आधे, n minus two by two. समझ में आया ना कैसे लिखा है? भाई हमने ये बताया था ना कि जितने यहाँ ये नंबर है उसके आधे माइनस की संख्या उसके आधी है। जैसे यहाँ फोर था तो इसकी आधी आ रही थी, सिक्स है तो सिक्स के आधे आ रहे हैं ना, एक दो तीन, तीन ही तो आ रहे हैं। तो इस तरह से ये नंबर जहाँ तक ये नंबर है उसके आधे कर दो तो एन माइनस टू तक आ रहे हैं, तो एन माइनस टू के आधे कर दिए, ये माइनस वन की पावर निकल के आ गई। ये तरीका इसका निकालने का है माइनस वन की पावर, बाकी सब वो लिख ही रहे हैं ये। अगर चाहो इससे नेक्स्ट टर्म भी लिखना चाहो, इधर से लिखोगे तो एन माइनस फोर आ जाएगी, वो कितनी भी लिख लो अब तो ये बन चुका है। ऐसे सोल्व करते हैं इसको।
तो ये है question number four, y equals to sine hyperbolic inverse x whole square. इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स। तो टू जो पावर में है ये टू यहाँ आ गया साइन हाइपरबोलिक इनवर्स एक्स और फिर इसका डिफरेंशियल, ये साइन हाइपरबोलिक इनवर्स एक्स का डिफरेंशियल होता है one over root of one plus x square. ये हुआ। अब हम इसको यहाँ ले गए, क्रॉस ट्रांसफ़र कर दिया और इन का स्क्वायर कर दिया, दोनों साइड का स्क्वायरिंग बोथ द साइड्स, इनका दोनों साइड का हमने स्क्वायर कर दिया और फिर ये y one square one plus x square हो गया ये, और इसकी वैल्यू हमने वहाँ से रख दी है उठा के, ये जो हमारा y इक्वल टू दिया हुआ था ये, ये वैल्यू हमने रख दी है और फिर इसको हमने अगेन डिफ्रेंशिएट कर दिया है with respect to x. First function differential of second ये आ गया, plus second function differential of first और फोर वाई वन का ये फोर वाई वन, इसको डिवाइड कर दिया टू वाई वन से और ये हमारी इक्वेशन आ गई है। फिर इसमें हमने आगे लेबनिज थ्योरम अप्लाई कर दी है और लेबनिज थ्योरम अप्लाई करने के बाद फिर देखिए इसमें जीरो रख दिया, एक्स की वैल्यू जीरो रखी तो y zero, y one zero की वैल्यू जीरो है, वाई टू जीरो टू है और y n plus two zero जो है ये आ गया है हमारा minus n square y n zero. और अब इसमें हम एन की वैल्यू वन टू थ्री रखते जाएंगे और ये वैल्यू हमारी आती जा रही है और इस प्रकार से y four zero minus two square, y five zero minus zero आ गया, वाई सिक्स जीरो ये minus four square into minus two square और n is odd, y n zero odd है और एन जब इवन है तो y n zero equal to minus n minus two whole square n minus four square ये आगे तो ये आ गया minus one to the power n minus two by two when n is even. तो देखो ये जो है हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है और इसे करते हैं डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स। तो ये हो जाएगा y one equals to m तो पहला जाएगा और x plus root of one plus x square to the whole power m minus one और फिर इसका अंदर वाला करेंगे तो ये जाएगा one plus two x over root of one plus x square, ठीक है।
अब और नीचे टू आएगा, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये यहाँ आएगा और ये सेम पावर बन जाएँगी और ये डिवाइड में जाएगा x plus root of one plus x square to the whole power m minus one और x plus root of one plus x square और डिवाइड में आ जाएगा root of one plus x square और ये है वाई और ये और ये दोनों मिलके हो जाएँगे हमारे पावर एम हो जाएँगी तो वाई हो जाएगा और ये यहाँ आ जाएगा।
नीचे टू आएगा।
तो इसको हम लिख देंगे इस तरीके से root of one plus x square y equals to m और वाई। अब इसका स्क्वायर करेंगे दोनों साइड का, तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर
वाई वन का स्क्वायर
और वाई वन है ये, y one square equals to m square y square. और फिर इसका एक बार और डिफरेंशियल करेंगे तो फिर से लिख देते हैं इसे डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स अगेन, दोबारा से कर रहे हैं। तो ये first function differential of second two y one y two plus second function और differential of first two x आ जाएगा और equals to m square two y y one, ठीक है। अब इसको डिवाइड कर देंगे हम टू वाई वन से, टू वाई वन से लिख देंगे इसको भी, ये लिखनी चाहिए हमें, जो भी हम काम कर रहे हैं ना वो सब चीज़ लिखनी चाहिए। Dividing by two y one और टू वाई वन से डिवाइड करने पर ये हमारा बचता है one plus x square y two plus x y one equals to m square y, ये बचेगा। और अब इसमें Leibniz थ्योरम हम अप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे ये अप्लाइंग Leibniz थ्योरम। तो Leibniz थ्योरम को अप्लाई करने पर क्या आएगा ये देखो, वन प्लस एक्स स्क्वायर हाँ y n plus two plus two, two x, x square का इसका करेंगे तो टू एक्स आएगा और टू एन एक्स और वाई एन प्लस वन।
प्लस वन
फिर इसे करेंगे एक बार और करेंगे अभी तो two n n minus one by two y n, ठीक है। और फिर इसमें आ जाओ नेक्स्ट टर्म जो है ये, इसको करेंगे तो ये आ जाएगा x y n plus one plus n और वाई एन। फिर इसको इधर करेंगे, इसको इधर ले आओ, लेफ्ट साइड में ट्रांसफर कर दो तो minus m square y n equals to zero. और इनकी वैल्यू निकाल निकाल कर रख लो सबकी, इसको कम एडजस्ट करेंगे, अरेंज कर लेंगे वाई एन प्लस टू वाली टर्म्स एक साथ और ये एक साथ। तो इनकी वैल्यू रखते हैं एक बार निकाल के, वाई ज़ीरो की वैल्यू यहीं रख लेते हैं अभी। तो
वाई एन
ठीक है, वाई ज़ीरो की वैल्यू क्या आएगी, वाई ज़ीरो ये रखेंगे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे तो वन बचेगा, तो इस तरह से वैल्यू आ गई वन, वाई ज़ीरो की वैल्यू वन। ठीक है, वाई वन ज़ीरो रखो, वाई वन ज़ीरो यहाँ पे रख लो चाहे यहाँ रख लो, एक ही बात है। यहाँ रख लेते हैं, एक्स की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे यहाँ पे तो ये तो वन बचेगा यहाँ से, और यहाँ ये वाई ज़ीरो, वाई ज़ीरो की वैल्यू वन है, है ना, वहाँ से निकाल रखी हमने वाई ज़ीरो की वैल्यू वन, तो ये एम इस यहाँ से बचेगा y one square equal to m square, या वाई वन इक्वल टू यहाँ पे रख लो, एक ही बात है, y one zero equal to m बचेगा ये। ठीक है, तो ये है हमारा y one zero equal to m के है। ठीक है, वाई टू ज़ीरो निकालना चाहते हैं तो टू वाले में रखेंगे, यहाँ पे रखो, यहाँ एक्स की ज़ीरो रखेंगे तो ये ज़ीरो हो गया, वाई ज़ीरो रखेंगे तो ये वन है और ये एम स्क्वायर बचेगा यहाँ, और ये बचेगा वाई टू, तो y two zero equal to m square के। ठीक है, y two zero equal to आ जाएगा हमारा एम स्क्वायर। क्लियर है। अब इसमें से देख लो, इसमें जो है हम यहाँ पर इन्हें एक तो कंबाइन करना है, अरेंज करना है, एक साथ करना है सबको, तो वाई एन प्लस टू वाली terms x equal to zero रखो। ठीक है, एक्स इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे, या पहले कंबाइन करो इन्हें, कंबाइन करो इन्हें एक बार, अरेंज करते हैं तो देखो ये क्या बच रहा है अरेंज करने पर, one plus x square y n plus two n y n plus one terms कहाँ कहाँ, एक तो ये रही और एक ये रही, वाई एन प्लस वन वाली टर्म्स, तो इनको लिखेंगे हम two n plus one x, y n plus वाली टर्म्स है हमारी two n plus one x y n plus one, फिर है वाई एन वाली टर्म्स, वाई एन वाली टर्म्स जो है ये टू से तो टू कैंसिल हो गया हमारा, और एन स्क्वायर माइनस एन और ये प्लस एन, तो एन स्क्वायर और ये माइनस एम स्क्वायर, तो यहाँ पे बचेंगी plus n square minus m square y n equal to zero. अब इसमें जीरो रखेंगे, एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे, तो एक्स की वैल्यू जीरो रखने पर ये आ जाएगा हमारा y n plus two zero equals to, ये तो सारी जीरो हो जाएगी टर्म, इसको उधर ले जाएंगे तो ये आ जाएगा माइनस और n square minus m square y n zero. इस प्रकार से हमने y n plus two zero की वैल्यू निकाल ली है।
और या इसे हम ऐसे माइनस में लिख लें या इसे इसे जो है ना, इसे ऐसे भी कर सकते हैं। क्या एम स्क्वायर और माइनस एन स्क्वायर और वाई एन ज़ीरो, ऐसे लिख लो चाहे, एक ही बात है। ठीक है, अब यहाँ पे हम करते हैं इसे, इधर इसमें रख रख के हम और वैल्यू निकालते हैं। ये तो y zero y one zero y two zero की वैल्यू तो हमारी निकाल के रख रखी है हमने, एन की वैल्यू अब यहाँ पे वन रखो तो वाई थ्री ज़ीरो हम निकालते हैं। वाई थ्री ज़ीरो कितना आएगा, वाई थ्री ज़ीरो देखो, एन की वैल्यू वन है तो ये आ जाएगा हमारा m square minus one square और वाई वन ज़ीरो, और वाई वन ज़ीरो की वैल्यू एम है तो ये आ जाएगा m square minus one square और एम। फिर एन की वैल्यू टू रखेंगे तो वाई फोर ज़ीरो हो जाएगा ये, और वाई फोर ज़ीरो को निकालने पर रखो यहाँ पे तो ये आएगा
सर ये माइनस का निशान कहाँ गया है?
है ये ये ऐसे कर लिया ना हमने, ये माइनस एन स्क्वायर था तो एन स्क्वायर उधर ले गया, एम स्क्वायर उधर ले आए, है ना, ये कर लिया।
माइनस।
अच्छा वाई फोर ज़ीरो निकाल रहे थे हम एन की वैल्यू टू रख के, तो ये हो जाएगा हमारा m square minus two square, ठीक है, और वाई टू ज़ीरो और वाई टू ज़ीरो की वैल्यू एम स्क्वायर है, चलो एक बार लिख देता हूँ कभी फिर, तो ये आ जाएगा हमारा m square minus two square और फिर एम स्क्वायर, ठीक है। थ्री रखी फोर, मतलब एन की वैल्यू हमने वन रख ली है, टू रख लिया है, थ्री रख लेते हैं यहाँ पे, तो थ्री रखने पर जाएगा ये y five zero equal to three रख रहे हैं तो ये हो जाएगा m square minus three square और ये आएगा वाई थ्री ज़ीरो, और वाई थ्री ज़ीरो की वैल्यू ये रही है हमारी, तो कितनी है ये m square minus one square और एम। फिर इस तरह से वाई, ये एन की वैल्यू फोर रखेंगे तो ये वाई सिक्स ज़ीरो आएगा निकल के, और वाई सिक्स ज़ीरो में ये यहाँ पर रखेंगे हम एन इक्वल टू फोर, तो ये आ गया हमारा m square minus four square y four zero, और वाई फोर ज़ीरो की वैल्यू ये है हमारी, इसे मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहीं पे m square minus two square और एम स्क्वायर। तो अब यहाँ से हम गैस कर सकते हैं कि ये हमारा ओड या इवन होने पर हम कैसे लिखेंगे इसका रिजल्ट। तो when N is even, जब एन इवन नंबर है कोई, तो देखो ये हमारा वाई टू ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं, वाई टू ज़ीरो हमारा एम स्क्वायर है, तो वाई एन ज़ीरो की वैल्यू हम लिखेंगे एम स्क्वायर, फिर एम स्क्वायर के बाद है M square minus two square, फिर इसके बाद ये भी आ गया M square minus four square. ठीक है, ये ऐसे बढ़ते जा रहे हैं। तो देखो सिक्स में फोर तक आ रहा है, है ना, और फोर में आ रहा है टू तक, तो इसका मतलब दो कम आएगा। तो हम इसे लास्ट इधर लिखेंगे M square minus N minus two square, और अब डॉट डॉट लगा देंगे, बस ये आ जाएगा हमारा। ये तो एन है इवन होने पर। व्हेन एन इज ओड, जब एन ओड नंबर है तो क्या होगा, इसे लिखेंगे Y N zero goes to, जब एन एक ओड नंबर है तो ओड वाले देख लो, वाई वन जीरो की वैल्यू एम है, वाई थ्री जीरो की value M square minus one square है, वाई फाइव जीरो की एम स्क्वायर माइनस, यानी कि ये भी दो कम आ रही है, टू लेस। इसका मतलब यहाँ से स्टार्ट है एम, और फिर है M square minus one square, और फिर है M square minus three square, यार ना M square minus three square, तो ये बढ़ते जाएंगे और लास्ट में आ जाएगा हमारा M square minus N minus two square. इस तरीके से हम इसे लिख देंगे। यह है क्वेश्चन नंबर सिक्स, और इसको y equal to cos m sine inverse x हम डिफ्रेंशिएट करते हैं विद रेस्पेक्ट टू एक्स, तो y one equal to minus sine m sine inverse x, और साइन इनवर्स एक्स का हो गया m over root one minus x square, और इस root one minus x square में इधर ट्रांसफर कर दिया cross multiply, y one equal to ये आ गया। इसको अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे हम तो ये आ जाएगा, और फिर
तीसरा ही है
हमने डिफ्रेंशिएट करने पर ये हमारी आ जाती है, दोबारा से एक बार डिफ्रेंशिएट किया इसको, और फिर इसके बाद लेबनीज थ्योरम इसमें अप्लाई कर दी, और लेबनीज थ्योरम के बाद ये हमारे
तो वाई वन कॉमन ले लिया था।
आते हैं, और लेबनीज थ्योरम को अप्लाई करने पर इसके बाद ये इक्वेशन आ जाती है हमारी लास्ट में, one minus x square y n plus two minus two n plus one x y n plus one equal to zero. अब इसमें वैल्यू रखते हैं एक्स की value y zero equal to one, y one zero equal to zero, y two zero equal to minus m square. ये वैल्यू रखने के बाद y n plus two zero equals to n square minus m square y n zero, तो यहाँ पर वाई एन की वैल्यू वन रखते हैं तो वाई थ्री जीरो जीरो आई है, y four zero two square minus m square और माइनस एम स्क्वायर है, y four zero y five zero sorry ये जीरो है, और वाई सिक्स जीरो ये आता है हमारा when N is odd तो वाई एन जीरो जीरो है, और एन इज इवन होने पर ये आगे हैं हमारे इस प्रकार से इसका।